Hey guys, this is Prithvi और आज के इस वीडियो में आपसे बात करूँगा एक laptop के बारे में जो कि इसकी price range के बामने में काफी कमाल का है और यहाँ पर यह laptop काफी cheap price में available है Amazon और Flipkart पर जहाँ पर आप इसे purchase करके अगर आप YouTuber हो तो यहाँ पर film और यहाँ पर use कर सकते हो या फिर आप YouTuber ना भी हो और कुछ अलग से आप कुछ करते हो तो आप छोटे से छोटे काम इस पर भी कर सकते हो तो आपको कुछ मेंगा laptop लेने की यहाँ पर जुरुत नहीं पड़ेगे So guys, ऐसा ही laptop मेरे पास है जिसका नाम है eyeball compo book जहाँ पर इसका हम करेंगे unboxing देखेंगे इसके features और क्या है इस सही laptop है आपके लिए आज हम इसी के बारे में बात करेंगे So without wasting any more time guys, let's getting started So guys, यह है सामने तरफ box जहाँ पर सामने की तरफ लिका गया है compo book और बीच में लिका गया है इसके open up और जहाँ पर आप इसके boot करेंगे तो यह on हो जाएगा और वहाँ पर आजाएगा की UI जहाँ पर लिका होगा open up उपर की तरफ अगर देखें तो यहाँ पर Windows 10 जो इसके operating system है इसके बारे में दिया गया है जहाँ पर side में दिया गया है Intel Atom की जहाँ पर आप इसे पढ़ भी सकते हो तो चलिए इसे करते है directly unbox तो यहाँ पर लिका है इसका excellence OHD side में लिका है compo book बीच में लिका है open up और उपर की तरफ दिया गया है इसका Windows 10 जो की इसका operating system है और side में इसमें है Intel inside क्योंकि इसमें Intel का processor लगा हुआ है नीचे की तरफ आपको यहाँ पर कुछ लिखा हुआ मिल जाता है जहाँ पर आप इसे पढ़ भी सकते हो और नहीं भी यहाँ पर side में लिका है Windows 10 और box के अगर नीचे की तरफ बात करें तो इसके कई सारे specification से यहाँ पर लिखे गए जहाँ पर आप इसे पढ़ सकते हो और पढ़ने की जुरूत ने क्यूंकि आप जब यह वीडियो देख रहे होंगे तो मैं आपको बता होंगा ही तो चलिए इसे करते हैं अनबॉक्स तो यहाँ पर इससे करते हैं यहाँ से ओपन तो यहाँ पर box इसे इस तरह से खोलना पड़ता है क्योंकि एक suitcase की तरह दिखता है बिल्कुल एक क्वाथी बढ़िया packing की तरह यहाँ पर उपर की तरह हमें हमारा product मिल जाता है जो की चारजरी से इस लापड़क को चारज कर से हो यहा पर यहां पर इस चार्डियर से में करीब दो से तीन घंटे लेता है फुल चार्ज होने के लिए अगर इसके बैटरी कापसिटी की बात करें तो इसमें आपको 10,000 एमेज की बैटरी मिल जाएगी अब आता है यहां पर मेंट प्रोड़क की तरफ तो यहां पर इसे खोलते हैं यहां से तो यहां से हमारा यह जाएगा यहां पर इसके manufacturing के बारे में लिखा गया है जहां पर आप इसे देख सकते हो अगर बात करें इसके overview की तो काफी बढ़िया है काफी हलका साइज ज्यादा पलकी भी नहीं है क्योंकि यहां पर इसे laptop को आउन करते हैं तो मैंने इसे पहले से यहां पर बूट करके रखा हुआ है क्योंकि यह बूटिंग करने में थोड़ा सा तो वक्त लेता है नॉर्मन लैप्टॉप से फिर भी काफी बढ़िया है और यहां पर अगर बात करें इसे open की तो यहां पर आप इसमें बहुत सारे काम कर सकते हो छोटे छोटे यहां पर आप इसी सिक्वरेटर होते हैं जहां पर आपको Windows 7 यहां पर आपको Windows 10 मिलता है यहां पर बात करें इसके अंडर वीउ की तो यहां पर Windows का पूरा यहां पर UI दिया गया है जो कि आपको Windows के मोबाल में देखने को मिलेगा यहां पर अगर स्क्रोल डाउट करें तो यहां पर आपको बहुत सारे जहां पर इस webcam की मदद से आप Skype पर वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हो या फिर दूसरे एप्स जो की वीडियो कॉलिंग को सपोर्ट करते वहां पर भी चल जाएंगे अब यहां पर इस laptop के बारे में बताओं तो यहां पर Intel Atom Inside है Intel का प्रोसेसर है जो की इस laptop को run करने में काफी बड़िया मदद करता है और इसका जो touchpad है वो भी काफी बड़िया है अगर हम feature की बात करें तो side से जब मैं right से left यहां पर swipe करूंगा तो यहां पर कई सारे features open हो जाएगा जहां पर left की side से अगर right की तरफ हम swipe करें तो यहां पर जो भी application आप on करेंगे तो वहां पर आपको multitasking यहां पर option देख जाएगा जो की बिल्कुल एक Android की तरह है यहां पर इसमें आपको tablet mode मिल जाता है tablet की तरह पर aid laptop यहां पर इसकी जो screen है वो touch in नहीं है यहां प तो आपको बहुत ही higher laptop यहां पर लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी अब यहां पर आपको बताता हो इसकी length के बारे में तो यह आपको 11.6 inches का मिल जाता है जो की size के मामले में काफी बढ़िया है यहां पर इस laptop में आप अपना 360 वर्क भी कर सकते हो इस laptop का खड़े हो कर भी यहां पर यूज कर सकते हो जो की दिखने में काफी बढ़िया लगता है और यहां पर आप इस laptop को 180 डिग्री में भी फोल्ड कर सकते हो So guys यह 30 की complete unboxing अब यहां पर बताता हूं इसके features तो यहां पर इसमें मिलेगे आपको 2GB की RAM 32GB की इंटरल स्टोरेज जहां पर आप इसे 64GB तक expand कर सकते हो यहां पर आपको HDD 1TB तक यहां पर support देखने को मिलेगा hard drives का और यहां पर इसमें जो processor है वो Intel Atom X7375ZF नाम का है Intel Atom processor जो की इस laptop के लिए काफी कमाल का है और यहां पर जो आपका experience देगा वो काफी कमाल के देगा मैं इसे काफी time से use कर रहा हूँ और मैंने अपने बहुत सारे काम इस पर करे है बहुत सारे वीडियो को इस पर edit करा है और काफी अच्छा experience मुझे इसमें देखने को मिला यहां पर अगर gaming के बात करें gaming laptop की तो इस gaming के लिए बिलकुल नहीं बला क्यूंकि 2GB की RAM है और यहां पर आप ज्यादा कुछ इसमें नहीं कर सकते है इसमें आपको Microsoft का account चाहिए होकार यहां पर इसमें आपको काफी सारे modes देखने हो मिलेगे जैसे की tablet mode जैसे के wireless display यहां पर आपने इस display को आप कही पर भी कास कर सकते हो प्रोजेक्टर से जोड सकते हो इसमें आपको मिलेगे डो port जो की USB के होंगे एक HDMI port और एक charging port जहां पर इस HDMI port और इसके जो USB port है इसकी मदद से आप जो external devices हैं उन्हें भी इससे attach कर सकते हो यहां पर मैं externally एक mouse और एक keyboard यूज़ करता हो क्योंकि इसका जो keypad है वो थोड़ा थोड़ा सा यहां पर problem देता है कभी कभी तो यहां पर अगर मैं कहूं इस laptop के बारे में तो यहां पर अब इसे purchase कर सकते हो मगर इस साल भर तक चलेगा एक smartphone की तरह और बाकी जो इसकी guarantee हो ब नहीं देता थोड़े से ही buttons वगेरा यहां पर खराब हो जाते है पर मैंने अलग से एक keyboard खरीद कर रहा है और वहां पर मैंने इसे attach किया और वहां पर एक completely बहुत अची तरीके से यहां पर support कर रहा था बाकी यहां पर कुछ problem नहीं है यहां पर इसके display की बात करें तो display आप पर बहुत ही छोटी है जहां पर आप इसे कहीं पर भी portability के साथ ले जा सकते है और यहां पर आपको कोई भी यहां पर problem देखने को नहीं मिलेगी यह थे इसके features और यह थे इसके unboxing आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आया हो तो इस वीडियो को like कीजिए, share कीजिए और channel को subscribe करके bell icon को press करजिए so guys this is me Prutu from this channel and I will see you guys in the next one कर दो